पिए रिटूरि देफरी नाम इंडियन आइडल थरटीन को फाइनल योज का किताब अपने नाम करिया है रियालिटी शो इंडियन आइडल 3 के कंटेस्टन्ट बीचे साथ महिनों से अपनी बहतरी नौज से लोगों को खुश कर रहे हैं अब शो को विनर मिल गया है और अस सीजन की ट्रोफी का दावेदार तै हो चुका है इंडिन आइडल 13 की ट्रोफी आयोध्या के रेशे सिंग ने अपने नाम कर ली है रेशे सिंग ने ओडिशन ड्राउंड से ही जजेज और देश का दिल जीतने का काम शुरू कर लिया था शो पर आनी वाले बॉलिवूड इंडस्टी के तमाम सेलिब्रेटेस उनकी गाईकी के फैन बन गए थे यहां तक कि भारतिय क्रिकेट ड्रीम के पूर्फ कफ्तान विराट कोली भी रेशे सिंग के सिंगिंग टालेंट के कायल हो गए थे उत्य प्रदीश का योध्या से आये रेशे सिंग को 25 लाख रुपे का इनाम और एक कार इनाम में मिली है मही फर्स्ट रणर अप कॉलकाता की देवश्मीता रॉय और सेकिंड रणर अप जम्बू कश्मीर के चिराग कोतवाल रहे इंडिन आइडल 13 के लेट इस एपिसोड यानि की संधे को ड्रीम फिनाले में विनर मिलने तक सभी कंटेस्टेंट यानि के रुष्य सेंग सुनाक्षिकर बिदिप्ता चकरवर्ती शिवम सिंग चिराग कोतवाल समेत सभी कंटेस्टेंट ने अपनी मीठी आवास से जम कर एंटेटेंग किया इंडिन आइडल 13 के ड्रीम फिनाले में डांसिंग शो इंडियास बेस्ट डांसर के जज़ गीता कपूच आरेंस लोईज और सुनाली बेंदरे भी पहुँचे वहीं शो के फिनाले को आदिते नराइन सिंग के साथ कॉमेडियन भारती सिंग ने होस्ट कया शो के जज हिमेश रेशम या विशाल दरलानी और निहा ककर ने शो के सबी कंटेस्टेंट्स की जम कर तारिफ की जी हा दोस्तों सिंगिंग रियलिटी शो इंडियन आइडिल 13 को फाइनली अपना विनर मिल गया है और विनर की ट्रोफी गई है आयोध्या के रिशे सेंग की जोली में आपको बता दे इंडियन आइडिल 13 के ड्रीम फिनाले में सभी कंटेस्टेंट्स के परिवार के लोग पहुँचें सभी कंटेस्टेंट के शहर से उनके सपोर्ट करने वाले लोग भी आये इंडियन आइडिल 13 के ड्रीम फिनाले में गाईगी के साथ कॉमेडी का भी का ये सीजन 10 सितंबर 2023 को शुरू हुआ शू के आडिशन डाउन में 30 कंटेस्टेंट सेलेक्ट हुए और इसके बाद टॉप 15 चुनेगर शू की टॉप 15 में से टॉप 6 फिनाल में पहुँचे और एक कंटेस्टेंट ने टॉफी अपने नाम कर ली जिन का नाम है रिशी सिंग इने नडल की टॉफी रिशी सिंग को मिलने के बाद क्या है आपकी राये जल्दी से हमारे कॉमेंट सेक्शन में अगर बताएं अगर आपने फिल्मी बीट को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए आप हमारे ये विडियो फेस्बुक पेश पर देख रहे हैं तो उसे भी लाइक कीजिए बॉलिफूट टीवी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखती रहे हैं फिल्मी बीट